नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही यूट्यूब चैनल GO vlogs पे। एक फीमेल पाम हमारे सामने है और अगर हम साधारण तरीके से हथेली पे नज़र डालते हैं तो हथेली का आकार हमें इस तरह से एक आयताकार हथेली दिखाई दे रही है। आयताकार इसका आकार है। ये निश्चित है जिस तरह से आपकी मस्तिष्क की रेखा भी बताती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। मानसिक वर्क अपने जीवन काल में आपको ज़्यादा करना पड़ेगा करियर के मामले में, और निश्चित ही जो है बोलने से या मानसिक वर्क से आपका काम ज़्यादा होगा। शारीरिक मेहनत आपको थोड़ी सी कम करनी पड़ेगी। मेहनती हैं, इसमें कोई दोराई नहीं है, लेकिन दार्शनिक व्यक्तित्व भी आपका रहेगा। लेकिन वर्तमान समय को थोड़ा सा देखते हैं तो पूरी हथेली में जहाँ तहाँ छोटी छोटी रेखाओं का अपना मकड़ जाला की तरह जाल बिछा रखा है। ये नेगेटिव पॉइंट है और व्यक्ति की जो प्रगति है, जो डेवलपमेंट है, उसमें बहुत ज़्यादा इसका प्रभाव पड़ता है। ये रेखाएं आपके वर्तमान समय को बता रही हैं। ये रेखाएं वर्तमान समय में मानसिक तनाव की स्थिति पैदा करती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। आपका जो डेवलपमेंट है, जो आपकी प्रोग्रेस है, उसको तीव्र गति से रोकने का ये काम कर रही हैं। और धन की स्थिति के हिसाब से अगर देखते हैं तो ये रेखाएं चाहे कितना भी धन आ जाए हथेली में टिकने नहीं देती हैं। व्यक्ति को दरिद्रता की ओर ये रेखाएं ले जाती हैं और डेवलपमेंट को शून्य के स्तर तक पहुंचाने का ये कार्य करती हैं। आपकी जो मेहनत है, आपका जो परिश्रम है, उसका पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट आपको नहीं मिल पाता है अगर इस तरह की बारीक बारीक रेखाओं का जाल बिछ जाए तो। खासकर धन और करियर और परिवार के मामले में, दाम्पत्य जीवन के मामले में ये परेशानियां पैदा करती हैं और व्यक्ति थोड़ा सा जो है संघर्षमय स्थिति में आ जाता है और मानसिक परेशानी व्यक्ति को झेलनी पड़ती है। तरक्की व्यक्ति की खत्म सी होने लगती है, अब यश की प्राप्ति नहीं हो पाती है। आपको चाहिए, आपको निश्चित रूप से इन रेखाओं का मैं निदान करने का उपाय दूंगा, वैज्ञानिक उपाय दूंगा, एक ज्योतिषीय उपाय दूंगा और एक प्राकृतिक उपाय दूंगा। तीनों का सामंजस्य दूंगा, एक ही उपाय दूंगा, बड़ा सरल उपाय दूंगा। अगर आप इस तरह की रेखाएँ आप लोगों की हथेली में हैं और किसी कुंडली विशेषज्ञ को अगर आप अपना हाथ बताते हैं तो निश्चित में तीन दोषों में से एक दोष आपकी जन्म कुंडली में निकलेगा। या तो नज़र दोष निकलेगा या काल सर्प योग निकलेगा, या तो पितृ दोष निकलेगा या वास्तु दोष निकलेगा। इन दोषों में से एक दोष आपकी जन्म कुंडली में निश्चित निकलेगा, क्योंकि ये एक नज़र दोष है, एक नेगेटिव ऊर्जा है जो आपकी हथेली में घर कर गई है और इसका प्रभाव ढाई वर्षों तक बहुत ज़्यादा रहता है। अगर उपाय न किए जाएं, दिनचर्या थोड़ी सी न बदली जाए तो पाँच वर्षों तक ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो सबसे बड़ा कारण आपका यहाँ पे यही दिखाई दे रहा है। दूसरा, आपकी हथेली में जो सूर्य का भाग है वो यहाँ पे दूषित अवस्था में दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। एक तो ये विचारों में बहुलता देती है, बिखेर देती है, व्यक्ति तय नहीं कर पाता है कि वास्तव में मुझे किस ओर जाना चाहिए, या तो नौकरी ही करनी चाहिए या व्यापार करना चाहिए। व्यक्ति कई तरह से सोचता है, व्यापार भी करना चाहता है, नौकरी भी करना चाहता है, जिस काम में उसे फ़ायदा दिखे वो काम भी करना चाहता है और किसी काम में ज़्यादा सफल नहीं हो पाता है। ये रेखाएँ उस और व्यक्ति का माइंड ले जाती हैं। दूसरी, सूर्य इस तरह से दूषित हो तो व्यक्ति की छवि पर भी प्रहार करने का काम करता है और व्यक्ति की जो मेहनत है, जो परिश्रम है, उसका न तो पूरा श्रेय मिल पाता है न उसका क्रेडिट मिल पाता है। जो आपके अंदर योग्यता है, जो आपके अंदर क्वालिटी है, उस तरह से चीज़ें उभर कर आती हुई नहीं दिखाई दे रही है। और स्वास्थ्य का अगर मामला हो तो सूर्य इस तरह से हो तो स्वास्थ्य के विकार भी उत्पन्न करता है। चाहे हमारी हड्डियों का मामला हो, चाहे हमारा आँखों का मामला हो, चाहे हमारा हार्मोनल सिस्टम का मामला हो, अगर सूर्य कमज़ोर है तो इन चीज़ों पर फर्क पड़ता है, विकार उत्पन्न हो जाते हैं। और आपकी जो योग्यता है, जो आपकी क्वालिटी है, उस तरह से चीज़ें नहीं उभर पाती हैं। चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, चीज़ों का विस्तार नहीं हो पाता है, फैलाव नहीं मिल पाता है और अपने क्षेत्र में प्रसिद्धि नहीं मिल पाती है। आपका सूर्य इस स्थिति में बैठा हुआ दिखाई दे रहा है वर्तमान समय में। दूसरी बात है, अगर हम शनि को देखें तो शनि जो है इस तरह से है कि अगर नौकरी का मामला हो तो ये मानसिक तनाव या अड़चने दे सकता है और कहीं ना कहीं भाग्यवाद की ओर ज़्यादा ले जा सकता है और कहीं ना कहीं जीवन की जो खुशियाँ हैं उन खुशियों में कमी देने का कार्य करता हुआ यहाँ पे नज़र आ रहा है। साथ में अगर देखें हम, बृहस्पति भी पूरी तरह से शनि की तरफ ढले हुए हैं, तो दाम्पत्य जीवन हो या आपका पारिवारिक जीवन हो, इसमें कहीं ना कहीं जो है समस्याएँ आ सकती हैं या आपको समस्याओं से जूझना पड़ सकता है, इस बात की भी संभावना दिखाई दे रही है। बड़ी बड़ी लाइनें देखी हैं मैंने, एक विशेष अच्छी लाइन है दो, उनको भी देखते हैं, फिर हथेली का विश्लेषण करते हैं। देखिएगा, आपकी जो जीवन की रेखा है यहाँ से निकल करके भाग्य की लकीर जाती हुई दिखाई दे रही है और गुरु की तरफ देख रही है। करियर और धन के मामले में आपके लिए पैंतीसवां वर्ष बहुत अच्छा रहने वाला है, या यूँ कहें पैंतीसवें वर्ष से ही धन और करियर के मामले में एक भाग्योदय की स्थिति को यह रेखा पैदा करती हुई दिखाई दे रही है। और आपकी हथेली को अगर देखें तो आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान शंकर हैं और माँ पार्वती है। चाहे दुर्गा माँ को मानो आप, चाहे शक्ति के किसी भी रूप को मानो, लेकिन आपके इष्ट देव वही हैं, माता रानी और भगवान शंकर। जितना आप इनकी शरणागति जाएंगे, जीवन में सुख और समृद्धि की उतनी ज़्यादा प्राप्ति होगी। करियर के मामले में देखें तो करियर के मामले में जीवन जो है करियर और धन की रेखा से आरंभ हो रहा है, मानी भाग्योदय की स्थिति को पैदा कर रहा है। तो पैंतीसवें वर्ष से निश्चित तौर पे भाग्योदय की स्थिति आपकी हथेली में दिखाई दे रही है और जीवन के हर जगह से आपको खुशियां मिलेंगी और समृद्धि और तरक्की आप अपने पैंतीसवें साल से बहुत अच्छे तरीके से करेंगे। और उच्च पदस्थ के योग भी ये बता रही है और कहीं ना कहीं सरकारी, सरकार द्वारा लाभ की प्राप्ति की ओर भी ये ले जा रही है। अगर आप सरकार द्वारा लाभ की प्राप्ति नहीं कर पाते हैं तो व्यापार की तरफ आपकी हथेली जाती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष से भगवान शंकर और माँ पार्वती की कृपा के कारण निश्चित रूप से आपके जीवन में समृद्धि और सुख की प्राप्ति होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब मैं जो है आपकी हथेली का विश्लेषण कर लेता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे, आपकी जो उंगली है जिसे हम इंडेक्स फिंगर कहते हैं, बृहस्पति पे बनने वाली उंगली है ये। अगर बृहस्पति की उंगली का झुकाव मिडिल फिंगर की तरफ होता है, जिसे शनि की उंगली कहते हैं, तो व्यक्ति के अंदर ये धार्मिक भावनाओं को जन्म देती है। आपका जो व्यक्तित्व है वो ईश्वर में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व है, ईश्वर के प्रति श्रद्धा भाव रखने वाला व्यक्तित्व है और ईश्वर में आप विश्वास रखती हैं। अगर हम आपकी बीच की उंगली देखें तो हल्के रूप से जो है यहाँ पे रिंग फिंगर की तरफ झुकी हुई दिखाई दे रही है। इसमें थोड़ा शनि के नेगेटिव गुण है।
बहुत ज़्यादा मेहनत करने पर ही आपको सफलता की प्राप्ति होती है, ये उंगली बता रही है। वहीं सूर्य की उंगली देखें, अपने स्थान पर लंबवत खड़ी है, जो हिम्मती स्वभाव को और रिस्क लेने की क्षमता को दिखाती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। वहीं देखें, इन दोनों उंगलियों के बीच अगर देखें हम तो आपकी बृहस्पति की उंगली हल्के रूप से बड़ी दिखाई दे रही है, जो व्यवहार कुशलता को बता रही है, व्यवहार कुशल होंगी और कहीं ना कहीं लीडरशिप के गुण आपके अंदर ज़्यादा रहेंगे। अपनी ही बातों को मनवाने की इच्छा, मनी लीडरशिप के गुण और एक ईगो प्रॉब्लम भी हल्के रूप से रह सकती है, इसकी भी संभावना है। आपकी कनिष्ठा उंगली लंबवत खड़ी है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन सूर्य के पहले पौरवे तक नहीं पहुंच पा रही है। थोड़ा मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में या अकाउंटेबिलिटी में थोड़ा सा असर रह सकता है, कसर बाकी रह सकती, इसकी ज़्यादा संभावना दिखाई दे रही है। सभी उंगलियों का झुकाव अगर हल्के रूप में देखें तो शनि की उंगली की तरफ है। ऐसे में व्यक्ति जीवन में कई बार दुखी हो जाता है या जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी देने का कार्य ये शनि करता है। अंगूठा पीछे की तरफ मुड़ा हुआ और बलिष्ठ अवस्था में दिखाई दे रहा है। अपने हितों की रक्षा करना सर्वोपरि मानती हैं और शुक्र का पर्वत अच्छे रूप में उठा हुआ दिख रहा है, तो निश्चित ही लग्जरी की तरफ, भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ ज़्यादा आकर्षण रहने वाला है और शुक्र आपको इसका फायदा भी देगा। ये ग्लैमर को अट्रैक्ट करता है। चकाचौंध रहेंगे आने वाले समय में, भौतिक सुख सुविधाओं से परिपूर्ण रहने वाले हैं पैंतीसवें वर्ष के बाद से, और निश्चित रूप से ये तन की और मन की सुंदरता भी देने वाले ग्रह हैं। आपकी जो पर्सनालिटी है वो निखर कर आती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। आपके अगर रेखा की ओर हम चलते हैं, यहाँ पे अगर देखें तो ये रेखा आपकी इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। मनी आपकी जो सोच है वो हमेशा आगे बढ़ने की रहेगी। आपकी जो इच्छा है अपने क्षेत्र में एक टॉप लेवल तक पहुँचने की रहेगी और उसके लिए आप कितना भी मेहनत आपको करना पड़े, कोई जुगाड़ लगाना पड़े, कोई उपाय करना पड़े, आप ज़रूर करेंगे। यहाँ पे एक रेखा ऊपर की ओर जारी है, ये विष्णु का सिंबल आपकी हथेली में बन रहा है। पैंतीसवें वर्ष से निश्चित तौर पे अगर आप अच्छे कार्य करेंगे, अच्छे राह पर चलेंगे, तो जिस कार्य में हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे और अपने समाज के क्षेत्र में प्रतिष्ठा पाएंगे, यश की प्राप्ति होगी। यहाँ पे एक रेखा ऊपर की ओर जा रही है और बृहस्पति पे एक गुणा का चिन्ह बन रहा है। निश्चित रूप से आने वाले समय में अगर दाम्पत्य जीवन को देखा जाए तो उसमें सुख और शांति की प्राप्ति होगी, इस बात की भी संभावना दिखाई दे रही है। अब एक चीज़ यहाँ पे देख लेते हैं, आपकी मस्तिष्क की रेखा देखें। मस्तिष्क की रेखा इस तरह से ऊर्ध्वम जो चंद्र है वहाँ पे पहुँच रही है, साफ सुथरी है और ये बता रही है कि विवेकशीलता से काम लेने वाले व्यक्तित्व आपका रहेगा, क्योंकि ऐसे लोग विवेकवान होते हैं। आप अपने विवेक से हर समय कुछ न कुछ सोचने वाले और मस्तिष्क से कार्य करने वाला व्यक्तित्व आपका रह सकता है। यदि आप कह सकते हैं ये रेखा इस तरह से बनी है कि उच्च पदस्थ सरकारी अधिकारी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने वाले ऐसे लोगों की हथेली में ये होते हैं, या जीवन काल में ये दूसरे भी क्षेत्र में हो तो वहाँ भी अपने विवेक से ही कार्य लेते हैं, इसकी प्रबल संभावना यहाँ पे दिखाई दे रही है। जीवन की रेखा को अगर देखें, जीवन की रेखा इस तरह से यहाँ पे आती हुई बहुत सुंदर दिखाई दे रही है। जीवन में निरंतर उन्नति है, लेकिन उतार चढ़ाव भी है और स्थिरता भी है। एक रेखा जो है, एक दो रेखाएँ चंद्र की ओर जा रही हैं। अगर आप एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, शिपिंग या फूड बिजनेस में अगर व्यापार के क्षेत्र में कार्य करेंगी तो ज़्यादा फलत्व आपका होगा, या सरकारी क्षेत्र में कार्य करें तो चंद्रमा आपको उसमें सहयोग प्रदान करेगा। यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, आपकी हथेली में एक रे, दो रेखाएँ जीवन की सहयोगी रेखाएँ भी दिखाई दे रही हैं। आपको अपने जीवन में आने वाले समय में दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा। ये रेखाएँ ये भी इंगित कर रही हैं भगवान शंकर, माँ पार्वती की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी और निश्चित ही सोचने और समझने की शक्ति भी आप में विशेष रूप से आती जाएगी और प्रतिभा और तीव्र बुद्धि की मालकिन भी आप रहेंगी, इस बात की निश्चित है। और आपका जो व्यक्तित्व है आने वाले समय में अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है और भूमि से या भूमि से लाभ मिलेगा या भूमि से जिन वस्तुओं को प्राप्त होती है वो ऐसी वस्तुओं का लाभ आपको प्राप्त होगा। यहाँ पे बृहस्पति जो है पूरी तरह से शनि से ढला हुआ दिखाई दे रहा है और ये बृहस्पति जितना ज़्यादा झुकाव शनि की तरफ लेता है उतनी देर विवाह होने की संभावना व्यक्ति के जीवन में बन जाती है। अगर विवाह नहीं हुआ है तो बत्तीस से तैंतीस, बत्तीस से चौंतीस साल के बीच में जो विवाह की संभावना यहाँ पे बहुत दिखाई दे रही है। अगर हो गया है तो ठीक है। यहाँ पे अगर देखें विवाह की रेखा पूरी तरह से जो है जीवन की रेखा की तरफ ढलती हुई यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे में थोड़ा सा जो जीवन साथी होता है ना, कई बार जो है ज़रूरत से ज़्यादा अपने लाइफ पार्टनर के ऊपर प्रभाव डालते हैं या मेंटल टॉर्चर करना, इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो ज़्यादा देखने को मिलती हैं और लव विवाह भी ऐसे लोगों का ज़्यादा होता है, इसकी संभावना ज़्यादा रहती है। दूसरी बात कि जीवन कैसा रहेगा, उसके लिए एक काल्पनिक रेखा अगर खींच के देखें तो मस्तिष्क रेखा बहुत सुंदर दिखाई दे रही है। जीवन विवाह के बाद डेफिनेटली उत्तम जाने वाला है। जीवन की रेखा देखें उतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन जितनी ये साफ़ सुथरी होती जाएगी उतनी ही बेहतरीन लाइफ आप जो है अपना दाम्पत्य जीवन लीड करेंगे, इसकी संभावना ज़्यादा दिखाई दे रही है। करियर के और धन के मामले में तो पैंतीसवें वर्ष से बहुत सुंदर है यहाँ पे। अब आपकी ग्रहों की ओर चलते हैं। यहाँ पे आप देखोगे ये जो अंगूठे के नीचे का भाग है इसको शुक्र का पर्वत कहते हैं और इसके बारे में मेरे सभी व्यूअर्स जानते हैं। कला है, सौंदर्य है और सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन के लिए हथेली में इसका पुष्ट होना बहुत ज़रूरी होता है। आपकी हथेली में देखें तो पुष्ट तो है ये, पर्सनैलिटी तो बहुत गजब की देगा ये, और सुंदरता भी देगा, नई चीज़ों के प्रति रुझान भी दे रहा है और कहीं ना कहीं अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनैलिटी पर विशेष ध्यान देना, ये चीज़ें भी यहाँ पे अच्छी खासी दिखाई दे रही हैं। लेकिन वर्तमान समय में बहुत सारी रेखाएँ इसमें दौड़ रही हैं। किसी चीज़ को लेकर आप परेशान हैं, बहुत ज़्यादा सोच भी रहे हैं और चिंता भी कर रहे हैं। और अगर आपके दृष्टिकोण से देखें तो जो सुख वास्तव में आपको मिलना चाहिए उस सुख में थोड़ी सी कमी दिखाई दे रही है। चाहे वो शारीरिक सुख हो, चाहे वो मानसिक सुख हो, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का सुख हो, चाहे वो परिवार का सुख हो, इस सुख में थोड़ी सी शुक्र के नेगेटिव होने के कारण और नेगेटिव ऊर्जा के घर करने के कारण थोड़ा सा जो है इसमें मानसिक तनाव ये देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद भी आपके दृष्टिकोण से देखा जाए तो अभाव की स्थिति को ये जन्म देता हुआ दिखाई दे रहा है। हाँ, आपका जो निम्न मंगल है वो कहीं ना कहीं आपको अचल संपत्ति का लाभ दिला रहा है, लेकिन वर्तमान समय में थोड़ा सा कन्फ्यूजन की स्थिति, निर्णय लेने की क्षमता में असर डालता हुआ और थोड़ा हल्के रूप में मानसिक तनाव देता हुआ दिखाई दे रहा है।
ऊपरी मंगल आपका बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहता है ऐसे लोगों का। और ज़्यादातर ऐसे लोग करियर के क्षेत्र में देखें जिनका इस तरह से मंगल रहता है, तो जिस क्षेत्र में जो है ज़्यादा साहस दिखाने होता होता आर्मी होती है, खेल होते हैं या आप कहें पुलिस वाले होते हैं, ऐसे क्षेत्रों में ज़्यादा अपना करियर बनाता है। ये पराक्रम दे रहा है और एनर्जेटिक स्वभाव दे रहा है, लेकिन निम्न मंगल कन्फ्यूजन दे रहा है, डिसीजन लेने की क्षमता में असर डाल रहा है, दुविधा देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हाँ, अचल संपत्ति का लाभ मिलेगा, इस बात की श्योरिटी भी दे रहा है। आपका बृहस्पति अगर देखा जाए, आपका बृहस्पति बहुत अच्छे रूप में है, सुंदर रूप में बैठे हुए हैं, श्रेष्ठ जाति का होंगे, स्वयं भी उन्नति करेंगी ही, जो आपसे मन से जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगी। सहयोगी होंगी, स्वाभिमानी होंगी, अपने क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा जो नॉलेज है उसको अर्जन करने वाली होंगी, न्यायप्रिय होंगी और अपनी बातों का निर्वहन करने वाली होंगी। परोपकार की भावना आपके अंदर है, धार्मिक भावनाएं भी अच्छी रहेंगी। और आचार्य बृहस्पति इस तरह से सुंदर होता है, इस तरह से पुष्ट होता है तो व्यक्ति विद्वान और ज्ञानी होते हैं। आपको अच्छा खासा सम्मान जीवन में मिलेगा और बहुत सारा सम्मान मिलेगा। सड़क के किनारे से लेकर महलों की ऊंचाइयों तक हर जगह आपको सम्मान मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखिएगा, कुछ समय के लिए नेगेटिव ऊर्जा के कारण समस्याएं रह सकती हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन समस्याएं जीवन से बाहर भी हो जाएंगी, आप समस्याओं से भी बच जाएंगी। ये आपका बृहस्पति यहाँ पे बताता हुआ नजर आ रहा है। खासकर अगर आप शिक्षा के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में, मैनेजमेंट के क्षेत्र में, कानून के क्षेत्र में और वाणिज्य बैंकिंग के क्षेत्र में कार्य कर रही होंगी तो जैसे ही ये आपके करियर और धन की रेखा एक्टिवेट हो जाएगी अपने दिए गए समय पर, तो निश्चित ही बहुत बड़ी तरक्की आप प्रदान करेंगे, ये निश्चित है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। शनि और सूर्य की ओर हमने देख लिया था, आपका बुध का ग्रह देखते हैं। बुध का ग्रह आपका बहुत सुंदर स्थिति में है। जब आपका शनि और सूर्य अनुकूल स्थिति में आएंगे और नेगेटिव ऊर्जा अपने जीवन से निकल जाएगी, तो जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे और अभी भी हर तरह की परिस्थिति को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व आपका है। योजना बनाकर आप कार्य करते हैं, इसके गुण आप में हैं और आप जो भी कार्य प्रारंभ करती हैं उसे पूरा अवश्य करती हैं। और यहाँ पे देखा जाए ये बहुत खूबसूरत अवस्था में है, तो निश्चित ही वाणी की शक्ति भी बहुत अच्छी दिखा रहा है, एक आकर्षण करने वाली शहद सी मीठी वाणी।
और मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिरता दिखा रहा है। सामने वाले को किस प्रकार से अपने हक में किया जाए, ये गुण आपके अंदर अच्छी तरह से दिखाई दे रही हैं। और ये त्वचा को भी बहुत सुंदर बनाता है, व्यक्ति के व्यक्तित्व को, व्यक्ति के खूबसूरती को भी बढ़ाता है। यहाँ पे आपका बुध इस तरह से खूबसूरत अवस्था में दिखाई दे रहा है। अगर हम चंद्रमा की ओर चलें तो यहाँ पे बहुत सारी रेखाओं ने इसको कट पिट के अलग अलग तरह का बना लिया है, जिस कारण वर्तमान समय में थोड़ा सा मन को गड़बड़ कर सकता है या इमोशनली परेशान हो सकते हैं, इसकी संभावना ज़्यादा है या मन अच्छा नहीं रह सकता है। लेकिन आने वाले समय में कॉन्फिडेंस लेवल को ये बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। शरीर में अगर किसी कारणवश समस्या हो भी जाए, लेकिन मन को मजबूती देगा और शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है आने वाले समय में बहुत बढ़िया रहने वाला है। और क्रिएटिविटी ज़्यादा रहेगी, क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगी और माँ होंगी तो माँ का सुख भी आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा। सकारात्मक सोच को ये जन्म देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके भेज रहा हूँ, करने की आप कोशिश करेंगे तो निश्चित ही जीवन काल में सफलता की प्राप्ति होगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।